नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुर्जीत शामुल और आप देख रहे हैं वरकर बहाश टॉर्टिन दोस्तों पिछले कई हफ्तों से दिल्ली के अंदर लॉक्टाउन लगा हुआ है और दिल्ली सरकार ने इसी के बीच एक घोशना की जिनके पास लेवर कार्ड है पांच हाया रुपे परतेक लेवर कार्ड धारकों को ये बताया गया सरकार के दोरा कि उनके अकाउंट में भेजा जाएगा दो लाख दस जार के असपास हो गई है। अभी एक दो दिन पहले ही केजरिवाल जी ने एक प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि जितने भी कंस्ट्रक्शन मजदूर हैं जो उनके पास रेइस्टर हैं उनके एकाउंट में पांच-पांच-पांच-थार रुपया क्रेट कर दिया गया है। उसके बाद भी हमारे ब्लॉग पे हमारे यूट्यूब चैनल के मादधम से जो आप लोगे कमेंट्स आ रहा हैं उससे ये पता चला है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके एकाउंट में अभी तक क्रेट नहीं किया गया है। उसका क्या कारण है ये तो सरकार को पता होगा लेकिन उसके बाद ही मैंने आपको कहा था कि मैं कोशिश करूँगा कि कैसे आप कम्प्ल्एंड करें। चुकि अभी lockdown है और सभी लोग को के सामने रोजगार की समस्या है, खाने पीने की समस्या है, तो मैं कुछ complain का तरीका आपके सामने लेकर करके आया हूँ, जिससे की complain आपको करना होगा, और कैसे complain करना है, कहाँ complain करना है, इन सारी बातों की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, इसके साथ ही कैसे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, क्या फॉर्मिट होगा, इसके लिए अनुरूध है, आप इस वीडियो पे अंतक बने रहें, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, तो जल से लिए इसको सब्सक्राइब कर लें, और विल आइकन को जरूँ क्लिक करें, ताकि हम इस चैनल पे आप वर्कर से समधी, जो भी वीडियो अपलोड करें, उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो, तो आइए दोस्तो हम इसको स्टेप बाई स्टेप करके जानते हैं, लेकिन उससे पहले विडियो को लाइक चरूँ कर दे हैं, दोस्तो अगर आप दिल्ली के अंदर कंस्ट्रक्शन वर्कर के रूप में काम करते हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे काम हैं, जो कि इसमें दिल्ली सरकार के दोरा एड किया गया है, अगर आप उसको जानना चाहते हैं, तो विडियो नीचे डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा, इसके साथ ही रेजिस्टेशन का पूरा प्रोसेस आपको हमारे ब्लॉग पे मिल जाएगा, जिसका लिंक भी मैं नीचे विडियो के डिस्क्रिप्सन में दे दूँगा, अब आते हैं, इस लॉक्डाउन में, जो दिली सरकार के तरफ से घोशना की गई है, पांच-पांच हजाय रुपे हर एक लेवर्ड कार्ड धारको को दिया जाएगा, उसके बाद भी बहुत सारे लोग के कमेंट्स और मेल आ रहे हमारे पास, इसके उनका पैसा भी तक क्रेट नहीं हुआ है, उनके एकाउंट में नहीं आया है, तो इसके लिए पिछले हपते ही हमने क्या किया था, दिली के केजिवाल जी को और मनीश शोदिया जी को एक ट्वीट किया था, और ट्वीट में ये पूछा था कि जिन लोग का 5 रुपए एकाउंट में क्रेट नहीं हुआ है, रेजिस्टर्ड यूजर हैं, तो उसके लिए क्या हाँ सिकायत करें, क्या सिकायत करें, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं दिया गया, इसके बाद हमने क्या किया, एक स्रमिक हेल्प लाइन नंबर दिली सरकार के तरफ से, आप लोग के लिए है, जो की 15-52 है, इस पे कॉल करेंगे, तो यहाँ पे कस्टमर केर में फोन पिक किया जाता है, और आपको जानकारी दी जाती है, उसमें यह जानकारी दी गई, चुके भी लोगडाउन है, और लिवर विभाग बंद है, जो आपका डिस्टिक कार जाला है, लोगडाउन खुलने के बाद, वहाँ जाकर के आप सिकायत करेंगे, ऐसे में सरकार से मेरा एक सवाल है, कि जब लोग भूखे मर जाएंगे, तो क्या उनका भूत लेवर कमिशनर आफिस में शिकायत करने जाएगा, हलाकि सरकार ने ये 5-6 रूपे की सहायता जो दी है, वो उनको जिंदा रखने के लिए दी है, क्योंकि उनका रोजी रोटी छिन गया है, लोगडाउन की वज़े से, तो शायद इस 5-6 रूपे से, वो कुछ दिन सर्वाइव कर सके, हलाकि लोगडाउन कब खुलेगा, नहीं खुलेगा, इसके बारे में अभी तक कोई अनुमान नहीं, इसके बार जैसा कि मैंने बताया था, आपको कम्प्लेंड कहां करना है, कैसे करना है, तो इसके लिए आप हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, तो आपको हमारे ब्लॉग www.workarbhas.in का लिंक मिल जाएगा, जिसको आप तो क्लिक करते ही हमारे इस वाले पेज पे आजाएंगे, जिसमें हमने पूरी जानकाडी देने की कोशिस की है, जैसे ही नी चाहिएगे, तो यहाँ पे हमारा वो Tweet दिखेगा, जिसको आप यहाँ पे क्लिक करके क्लिक करेंगे, तो यह वाला आपका खुल जागा, यहाँ पे क्लिक करके, रिट्वीट कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके, आप मैसेज लिख सकते हैं, जो कि सीधे मनिशी शोदिया, अरविंद के जिवाल जी के Twitter ID पे जाएगा, इसके बाद जो हमने समाधान ढूंडा है, उसके लिए आपक या तो अपने mobile से टाइप करना होगा, या फिर computer है, तो वहाँ से टाइप कर सकते हैं, जिसमें की complaint आप लिखेंगे, तो उसमें आप अपना पूरा नाम, पिता, पती, पतनी, जो भी नाम है, जो आपके card में लिखा हुआ है, वो पूरा नाम लिखेंगे, अपना पूरा प करेंगे, ताकि ये साबित हो सके कि अभी आपका जो card है, active है की नहीं, इसके साथ ही आप अपने bank का नाम, या या state bank, पंजाम निसल बैंक या जो ही bank है, उसका नाम और खाता नंबर जरूर लिखेंगे, और ये ध्यान रखे कि आधार card से link होना चाहिए, आपका bank number जो detail या फिर घर बैठना पर रहा है, दिल्ली सरकार दोरा घोसित निर्मान मजदूरों को करोना काल में अतरित शहायता रासी 5-6,000 रुपे खाते में क्रेट नहीं किया गया है, इसके बाद अंत में लिखेंगे, या ता हाप से अनरोध है कि या था सिगर मामले की जाच कर मेरे खाते में शहायता रासी अबिलम क्रेट करने की किरपा की जाए, ताकि इस बिसम परिस्थिती में हमारा परिवार जिन्दा रह सके, यह जो कंप्लीन आपको भेजना है, इमेल के द्वारा भेजना है, अगर आपको इमेल के द्वारा कंप्लीन नहीं करना आता हो, अपने घ नहींने का अगर स्टेट्मेंट है, तो वह भी लगा दें, और यह इमेल आपको कहां कहां भेजना है, उसके लिए थोड़ा सा गौर करेंगे, सबसे पहले अरविंद के जीवाल का इमेल आइडी मैंने यहां पर दिया है, इसको आड़ करेंगे, मनीशी शोदिया जी का दो इमेल आइडी हमने दिया है, दोनुको आप अड़ करेंगे, उसके बाद स्रम सचिव यानि कि लेवर सेक्रेटरी का यह इमेल आईडी है, हो सकता है, बाकि जो मैं नीचे इमेल आइडी बताओं, हो सकता है आपको जवाब नहीं दे, लेकिन यह तीन इमेल आइडी से आपक जैसे कि आप देखेंगे अगर South के अंदर आते हैं, तो यहाँ पे हमने District Level Office का पता लिख रखा है, यहाँ पे email ID है, और कौन सा area जो है आपका South में परेगा, यह सारा थाना का detail है, इसके बाद Southwest में आते हैं, तो उसका email ID है, Southwest में कौन-कौन से थाना के अंदर अंतरगत आता है वो यहाँ पे detail है, इसी तरह अलग-अलग पूरे दिल्ली का हमने यहाँ पे email ID देने की कोशिस की है, तो आपको बता दू, सारा email ID को पर copy करके यहाँ पे लिखना है, और यहाँ पे अपना subject देंगे, जो भी subject है, कि 5-6 रुपया जो liver card का है, वो आपके account में create नहीं हुआ ह और बाकी यहाँ पे copy paste कर देंगे, और यहाँ से attach करके अपना जो liver card का photo है, और इसके बाद जो आपका account statement है, अगर available है तो उसको लगा देंगे, तो दोस्तो इस तरह से आप अपना email भेजेंगे, और हो सकता है ज्यादा संख्या में जब आपका email प्राप्त होगा, तो इसके बाद अंत में आपका कोई भी सवाल हो, comments में लिख करके जरूर पूछेंगे, वीडियो को अधिक सदिक से like करेंगे, और अधिक सदिक share करेंगे, ताकि अधिक सदिक शात्यों तक यह जानकारी पहुंच पाए, इसके साथ ही बिदा लेता हूँ, जल लिएकने जानका अरी के साथ मिलते हैं, धन्यवाद.